त्योहारी सीजन में कार निर्माता कंपनियां कई नए प्रोडक्ट्स लॉन्च करती है ताकि अधिक से अधिक ग्राहकों को लुभा सके। ऐसे में महिंद्रा भी अपनी लोकप्रिय bolero neo एसयूवी को भारतीय बाजार में सितंबर 2023 में लॉन्च करने वाली है। यह नई एसयूवी महिंद्रा टीयूवी 300 मॉडल होने वाली है तथा इसे महिंद्रा स्कॉर्पियो क्लासिक के नीचे रखा जाएगा। इसके साथ ही महिंद्रा स्कॉर्पियो क्लासिक तथा आगामी mahindra bolero neo के कुछ वेरिएंट एक दूसरे को ओवरलैप करने वाले हैं। mahindra bolero neo को एक सस्ती तीन पंक्ति एसयूवी वाली पोजिशनिंग को ध्यान में रखते हुए हमारा अनुमान है कि यह मॉडल टायर दो व ग्रामीण बाजारों को टारगेट करने वाली है। वहीं bolero नेम प्लेट टारगेट ग्राहकों को आकर्षित करने वाली है। mahindra bolero neo के बारे में बात करें तो इस एसयूवी को दो सीटिंग कॉन्फ़िगरेशन सात सीटर तथा नौ सीटर के विकल्प में लाया जाएगा। वहीं इस मॉडल को सिर्फ रियर व्हील ड्राइव लेआउट में लाया जाएगा। इंजन विकल्प की बात करें तो आगामी mahindra bolero neo एसयूवी को समान 2.2 लीटर चार सिलेंडर टर्बोचार्ज्ड डीजल इंजन दिया जाएगा, जिसका उपयोग महिंद्रा स्कॉर्पियो क्लासिक में किया गया है। हालांकि नियो में इसे थोड़ा डिट्यून किया जाएगा। वहीं महिंद्रा स्कॉर्पियो क्लासिक एसयूवी की तरह ही mahindra bolero neo एसयूवी को सिर्फ एक गियरबॉक्स में लाया जाएगा। यह गियरबॉक्स समान छह स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स होने वाला है, जिसका उपयोग महिंद्रा स्कॉर्पियो क्लासिक एसयूवी में किया गया है। mahindra bolero neo के फीचर्स की बात करें तो इसमें स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल, एक छह आठ इंच का infotainment unit, power window, height adjustable driver seat, dual airbag, ABS, EBD आदि दिया जाएगा। mahindra bolero neo की मदद से कंपनी टायर दो तथा ग्रामीण इलाके के ग्राहकों को साधना चाहेगी। कंपनी bolero नाम को भुनाना चाहती है, जिस वजह से इस नए नाम के साथ ला रही है। इसमें प्रैक्टिकलिटी पर खूब ध्यान दिया जाएगा।